हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। जनरल स्टडीज़ की पढ़ाई के दौरान हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसे 10 मिनट्स जीएस कहा गया है। हम ऐसे टॉपिक्स कवर करेंगे जो कि काफ़ी बड़े टॉपिक्स हैं और बहुत समय लगता है उसको पूरा करने में। कोशिश करेंगे हम उनको 10 से 11 मिनट में जो है ढंग से समझ लें, उसके सारे एस्पेक्ट्स को समझ लें और हम उसका रिवीजन भी बार बार कर सकें, because revision is key to success. जो चीज़ आपको बार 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 आप पढ़ोगे वही चीज़ आपको याद होगी, इसलिए लंबे टॉपिक्स को आप कोशिश कीजिए कि उसको शॉर्ट में करें। तो आज हमारी सीरीज स्टार्ट होती है, हम पॉलिटी का Constitution पार्ट लेते हैं और Constitution का भी सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है Preamble, वहां से स्टार्ट करते हैं। तो क्या है Preamble, क्या है प्रस्तावना, इसको सरलता से समझने का प्रयास कीजिए। सबसे पहले है क्या, जैसा कि आपको मालूम होगा कि हमारा संविधान constitution is the supreme legal document of our country. किसी भी देश का संविधान उस देश का सबसे बड़ा कानूनी दस्तावेज होता है। दस्तावेज का यानी कि मतलब है कि ये किताब है। जैसे हर किताब का एक प्रीफेस होता है, एक प्रस्तावना होती है, एक भूमिका होती है, एक फॉरवर्ड होता है, एक उद्देशिका होती है, उसमें लिखा होता है कि पुस्तक क्यों लिखी गई है। वैसे ही हमारे देश का संविधान जो हमारी सबसे बड़ी कानून की किताब है, उसमें लिखा गया है कि उसकी प्रस्तावना में ये लिखा गया है कि ये किताब क्यों लिखी गई है, यानी आने वाले समय में हम किस तरह से भारत देश को और भारत के देशवासियों को देखते हैं। तो ये तो रही इसके इंट्रोडक्शन की पार्ट। अब इसके अंदर है क्या, देखिए इसकी एक सेट लैंग्वेज है। अगर हम इंग्लिश में देखें या हिंदी में देखें कि we the people of India having solemnly constitute India into sovereign, socialist, secular, democratic, republican and secure to all its citizen justice, social, economic, political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity, fraternities and promote among them all, we hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution on 26 November 1949। ये इसकी सेट लैंग्वेज है। तो इसको इसको रट्टा मारने के बजाय हमें इसका डाइसेक्शन करना जरूरी है, इसको समझना पड़ेगा कि इसके अंदर है क्या क्या। तो तीन पार्ट में हमारी प्रस्तावना जो है वो तीन रूपों में आपको देखनी आवश्यक है। पहला जो फ्रेज है उसका नाम है वी द पीपल. दूसरी जो और तीसरा जो पार्ट है वो ये है कि आने वाले समय में हम हमारे देश को कैसा बनाएंगे, हमारे देश के लिए विशेषणों का प्रयोग है, जिसमें हमने अपने आप को संप्रभु भी कहा है, हमने अपने को समाजवादी भी कहा है, हमने पंथ निरपेक्ष भी कहा है, हमने आपको स्वयं को जो है वो प्रजातांत्रिक लोकतांत्रिक देश भी कहा है, हमने स्वयं को गणतंत्र। पांच विशेषणों का, पांच विरुद्धों का, पांच एडजेक्टिव्स का हमने यूज किया है हमारे Constitution की Preamble के अंदर। और दूसरा और उसका जो तीसरा पार्ट है उसमें हमने ये बताया है कि आने वाले समय में हम हमारे देशवासियों को क्या देंगे। हम चार चीजें देंगे, हम जस्टिस देंगे, न्याय देंगे, हम लिबर्टी देंगे, हम इक्वलिटी देंगे, हम भ्रातृत्व देंगे। तो दो पार्ट में मोटे रूप में बांटा जाता है, लेकिन चूंकि मैं आपको तीन पार्ट बोल रहा हूं तो पहला पार्ट उसका नाम है we the people. We the people का मतलब हम भारत के लोग, ये बहुत ही पावरफुल फ्रेज है। अमेरिका का जब संविधान बना उसमें पहली बार इस शब्द का प्रयोग किया गया। हमारे देश की संविधान सभा में जब संविधान बन रहा था तो प्रस्तावना में कौन सा शब्द लिखा जाए उसके लिए वोटिंग हुई। बहुत से लोग ये मानते थे कि हम हमारे देश को या देशवासियों को क्या देने वाले हैं, उसके लिए हमें शपथ की आवश्यकता, ओथ की, उसके लिए हम ईश्वर के नाम का प्रयोग करें। बंगाल के कुछ जो Constituent Assembly संविधान सभा के मेंबर थे वो ये चाहते थे कि जो दुर्गा देवी का या किसी जो है हिंदू देवी का नाम उसमें डाला जाए, लेकिन उस पर वोटिंग हुई और आखिर तय किया गया कि किसी भी प्रकार की कोई भी रिलीजियस जो है सिंबल उसमें नहीं जोड़ा जाएगा। फिर इसमें क्या जोड़ा गया? वी द पीपल। ये शो करता है कि हम भारत के लोगों के नाम पर शपथ लेते हैं। इस शब्द का अर्थ क्या है, इस फ्रेज का मीनिंग क्या है कि हमारे देश के संविधान के पीछे जो अल्टीमेट पावर है वो भारत की जनता ही है। तो एक तो सिंपल मीनिंग ये। दूसरा और तीसरा पार्ट आप देखोगे कि इसके बाद में हमने कुछ शब्दों का प्रयोग किया है कि हम हमारे देश को कैसा बनाने जा रहे हैं। पांच शब्दों का प्रयोग किया, मूल रूप से तीन थे, सोशलिस्ट और सेक्युलर हमने बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़े। पहला शब्द है सॉवरेन। सॉवरेन का क्या मतलब है? हमारे देश की गृह नीति, हमारे देश की विदेश नीति वो पूर्ण रूप से स्वतंत्र रहेगी, हमें कोई भी दबाने वाला नहीं है। हम हमारे देश के हितों को ध्यान में रखते हुए और हमारे देश के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए हमारी दोनों तरह की पॉलिसीज बनाएंगे। आज़ादी से पहले हम संप्रभु राज्य नहीं थे। हमारे देश का राष्ट्र अध्यक्ष अगर बाहर जाता था तो दूसरे देशों के बराबर नहीं माना जाता था। गवर्नर जनरल या वायसराय वो ब्रिटिश क्राउन या अमेरिकी प्रेसिडेंट के बराबर नहीं माना जाता। लेकिन आज़ादी के बाद हम इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर भारत देश का प्रतिनिधित्व बराबर का माना जाता है, किसी भी देश से एक इंच भी कम नहीं माना जाता। तो सॉवरेनिटी का मोटा मोटा मीनिंग है कि हम इंडिपेंडेंट है एक्सटर्नली और इंटरनली बोथ। कॉमनवेल्थ का सदस्य होना भी हमारी सॉवरेनिटी को किसी भी तरह से डाइल्यूट नहीं करता है। दूसरा शब्द जो भारत के लिए प्रयोग किया गया है उसका नाम है सोशलिज्म, सोशलिस्ट, समाजवादी। ये हमने बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा 1976 में। कुछ लोग ये मानते हैं कि हमारे हम जो है भारत उस समय यूएसएसआर से बहुत ज्यादा प्रभावित था, जो कि समाजवादी ढांचे का देश था। लेकिन समाजवाद का अर्थ क्या है? देखिए समाजवाद बहुत बड़ा टर्म है, आप सिंपली समझ लीजिए, equality in every walk of life is socialism. जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में जब आप समानता का अनुसरण करते हैं तो आप अपने आप को समाजवादी कह सकते हो। वो समानता कैसी लाई जाएगी उसको अलग अलग रूपों में देखा जाता है। कुछ लोग अपने आप को साम्यवादी मानते हैं, कुछ लोग अपने आप को फेबियनवादी मानते हैं मानते हैं। लेकिन हमारे संविधान में सोशलिज्म का सिंपल अर्थ है कि हम इक्वलिटी में बिलीव करते हैं और जीवन के हर क्षेत्र में समानता लाने का, रीजनेबल इक्वलिटी लाने का प्रयास करेंगे। ये तो बात रही सोशलिस्ट की। तीसरा विरुद्ध हमने, तीसरा तीसरी उपाधि हमने हमारे देश के लिए जो यूज की है उसका नाम है सेक्युलर। सेक्युलर का मतलब पंथ निरपेक्ष। पंथ निरपेक्ष शब्द जो है ये भी बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया और ये 1976 में जब इसको इंसर्ट किया गया तो ये माना गया कि हम जो है किस तरह के सेक्युलर देश है। सेक्युलरिज्म के तीन अर्थ होते हैं। एक जो डिक्शनरी मीनिंग है, डिक्शनरी मीनिंग ये कहता है कि हर ऐसा कार्य जो दिस वर्ल्ड से यानी इह लोक से संबंधित है, परलोक से संबंधित नहीं है, वो सेक्युलरिज्म है। यानी दैट वर्ल्ड हमारा कंसर्न नहीं रहेगा, मतलब सरकार का यानी स्टेट का, दिस वर्ल्ड रहेगा। तो इस अर्थ में देखा जाए हमारा देश सेकुलर कंट्री नहीं माना जाता। दूसरा अर्थ है इसका हिस्टोरिकल मीनिंग। यूरोप के अंदर मध्य काल जो था उसमें पोप का, चर्च का इतना ज्यादा प्रभुत्व था कि राजा के पास में, शासक के पास में, सरकार के पास में शक्तियां न के बराबर थी। तो वैसे में एक लंबा तीस वर्षीय युद्ध छिड़ा, वेस्टफेलिया की संधि हुई, आधुनिक राष्ट्र राज्य अस्तित्व में आए और उसमें यह तय किया गया कि religion is nothing to do with the state affairs. धर्म को किसी भी रूप में राज्य के क्रियाकलाप यानी सरकारी क्रियाकलापों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, यानी एक तरह का एंटी रिलीजन कंसेप्ट था। तो ये इसका हिस्टोरिकल मीनिंग है। इस अर्थ में भी भारत इस तरह का सेक्युलर कंट्री नहीं है। हमारे देश में किसी भी काल में, चाहे वो मध्यकाल हो, प्राचीन काल हो, धर्म का राज्य में बहुत ज्यादा हस्तक्षेप नहीं रहा है। तीसरा अर्थ जो सेक्युलरिज्म या पंथ निरपेक्षता का देखा जाए वो ये है, वो गांधीयन अर्थ है, जो भारतीय संदर्भ में सेक्युलरिज्म को सही मायनों में डिफाइन करता है। Secularism is the peaceful coexistence of different religion. Bharat विभिन्न धर्मों का देश है, हमारे यहाँ विभिन्न धर्मों का शांतिपूर्वक सह अस्तित्व है और इसी तरह का सेक्युलरिज्म हम अपनाते हैं। अब सेक्युलरिज्म की खास बात आप ये देखिए, संविधान सभा में भी सेक्युलरिज्म शब्द पर वोटिंग हुई और संविधान सभा ने इसको वोट आउट किया और ये माना गया कि हम सेक्युलर शब्द नहीं डालेंगे, लेकिन बाद में हमने इसमें जोड़ा उसको, जोड़ सोशलिस्ट और सेक्युलर दोनों शब्द जोड़े। हालांकि दोनों ही शब्द पहले अन्य अर्थों में हमारे संविधान में थे, वो कैसे मैं बताऊंगा आपको। सेक्युलरिज्म ऐसा माना जाता है कि एंटी रिलीजन है, लेकिन भारत के संदर्भ में ये धर्मों के लिए पॉजिटिव है, क्योंकि राज्य किसी एक धर्म के साथ में जो डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता, सभी धर्मों को इक्वली जो है वो प्रॉस्पर करने का मौका देता है, यानी धर्म अपने आप में जो है अपना परिवर्तन कर सकते हैं। इस रूप में ही देखा जाए तो ये रिलीजन के साथ भी पॉजिटिव मीनिंग माना के अर्थ में देखा जाना चाहिए। हमारे देश का कोई राज्य धर्म भी नहीं, इस अर्थ में भी हम एक सेकुलर कंट्री हैं। चौथा विरुद्ध, चौथा एडजेक्टिव जो हमने हमारे देश के लिए यूज किया उसका नाम है डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक का मतलब प्रजातांत्रिक। हमारे देश की सरकार, हमारे देश की सरकार ऐसा कोई भी कदम नहीं उठा सकती जो लोगों के लिए नहीं हो, लोगों के द्वारा लिया गया हो और लोगों के अर्थ में हो। यानी डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक जो गेटिसबर्ग एड्रेस के जो क्रेडेंशियल है उसको हम पूरी तरह से अपनाते हैं। हमारे देश की सरकार ऐसा कोई भी कार्य नहीं करेगी जिसमें जनता का अनुसमर्थन नहीं हो। जनता के की इजाजत के बगैर भारत की सरकार, हमारी कोई भी सरकार एक फूटी कौड़ी भी खर्च नहीं कर सकती, किसी पर कोई कर नहीं लगा सकती, कोई नए प्रकार का ऐसा कानून नहीं लगा सकती। तो इस अर्थ में अगर देखा जाए तो जनता के समर्थन के लिए सरकारों को आवश्यकता पड़ती है जनता के प्रतिनिधियों की। इसलिए सरकार पर जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आगे हम देखेंगे उस पर पूर्ण रूप से लेजिस्लेचर का जो है वो आधिपत्य रहता है। उनको हर बार अलग-अलग प्रकार से विधेयक लेकर, बिल लेकर भारत की संसद में, चाहे वो राज्यसभा हो चाहे वो लोकसभा हो, अगर राज्य स्तर के मामले हैं तो विधानसभा में जाना पड़ता है। तो हमारे देश में लोकतंत्र जो है न केवल सरकार की रीति है वो हमारे देशवासियों की भी रीति है। धीरे धीरे डेमोक्रेसी जो है हमारी वे ऑफ लाइफ भी बनती जा रही है और भारत जो है विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र होने का गौरव रखता है। हमारा हमारा डेमोक्रेसी केवल किताबों में नहीं, संविधान में नहीं, हमारी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में भी आपको वाइब्रेंट रूप में देखने को मिलती है। तो ये रही डेमोक्रेसी की बात। चौथा जो विरुद्ध यूज हुआ है, चौथा जो एडजेक्टिव यूज हुआ है हमारे लिए, वो है रिपब्लिकन। रिपब्लिकन मतलब एक ऐसा देश जिसका राष्ट्राध्यक्ष चुना जाता है। तो हमारे देश को एक रिपब्लिक कंट्री माना जाता है क्योंकि राष्ट्रपति को हम जो है निर्वाचित करते हैं। तो ये पांच विशेषणों का प्रयोग हमने हमारे देश के लिए यूज किया प्रस्तावना के अंदर। अब अगला पार्ट, हम हमारे देशवासियों को क्या देने जा रहे हैं, चार चीजें देने जा रहे हैं। उसमें पहली चीज है जस्टिस, न्याय। न्याय कितने तरह का? सामाजिक न्याय। सामाजिक न्याय का मतलब जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, लिंग के आधार पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होगा। दूसरे तरह का न्याय है आर्थिक। आर्थिक यानी सबको समान लाइवलीहुड यानी इक्वल लाइवलीहुड प्राप्त करने का अधिकार होगा, आजीविका प्राप्त करने का अधिकार होगा, इक्वल वर्क पर इक्वल पे मिलेगा, यानी समान कार्य समान वेतन मिलेगा। इस तरह की बातों को हम मानते हैं। तीसरे तरह का पॉलिटिकल यानी सभी लोगों को वोट देने का अधिकार है, यूनिवर्सल फ्रेंचाइज को हम मानते हैं। तो तीन प्रकार का जस्टिस न्याय हमने उल्लेखित किया है। पांच तरह की स्वतंत्रताएं हमने उल्लेखित की है, liberty of thought, expression, belief, faith and worship. ये पांच तरह की स्वतंत्रताएं आगे हम देखने देखेंगे कि आर्टिकल 19 में हमें देखने को मिलती है, जो और ज्यादा विस्तृत रूप में दी गई है। इसके बाद में इक्वलिटी। इक्वलिटी भी दो तरह की है, प्रतिष्ठा की और अवसर की, स्टेटस की और अपॉर्चुनिटी। स्टेटस का मतलब आर्टिकल 15, हमारे देश में किसी भी व्यक्ति को कोई प्रिविलेज नहीं मिलेगा, कोई भी तरह की ऊंच नीच नहीं होगी। समाज का हमारा जो सामाजिक ताना बाना ऊंच नीच को मानता है उसको सरकार नहीं मानती, उसको संविधान नहीं मानता। हर व्यक्ति सरकार की नजर में बराबर है। आर्टिकल 14 से लेके आर्टिकल 18 तक हमने समानता की बातें की है। इसमें प्रतिष्ठा की समानता भी है यानी दर्जे की, कोई भी व्यक्ति ऊंचा नीचा नहीं है। और अवसर की आर्टिकल 16 में, यानी सरकारी नौकरियां देते समय राज्य व्यवस्था करेगा, किसी भी प्रकार का अनरीजनेबल, नॉन रीजनेबल, गैर जो युक्ति युक्त किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। चौथी जो चीज है वो फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी का मतलब है हम सब जो है एक ही रूप में, जो इक्वलिटी में भी देखा जा सकता है कि हमारे देश के लोगों के बीच में हम भाईचारा बढ़ाने का प्रयास करेंगे, संविधान स्वयं कहता है। तो हम इस तरह की कोई भी विभेद हो जो हमारे देश के लोगों के बंधुत्व पर आघात करती हो, उसको दूर करने का प्रयास करेंगे। तो ये चार तरह की चीजें हम हमारे देशवासियों को देने की गारंटी करने का आश्वासन देते हैं। ये हमारे देश की प्रस्तावना में, संविधान की प्रस्तावना में दिया हुआ है। लेकिन ये तभी दी जाएगी जिन जब दो चीजों के साथ में कोई तरह का समझौता नहीं होगा। वो क्या होगा? वो dignity of individual and unity and integrity of the nation. व्यक्ति की गरिमा के साथ में कोई खिलवाड़ नहीं हो और देश की एकता व अखंडता। ये इंटीग्रिटी शब्द है, ये तीसरा शब्द है, ये भी हमने बयालीसवें संविधान संशोधन से 1976 में जोड़ा। अब यहाँ पे दो चीजें आप समझिए। डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल का मतलब हम व्यक्तिवाद को पूरा बढ़ावा देते हैं, यहां हम एक उदारवादी बातों को अपना रहे हैं। यूनिटी एंड इंटीग्रिटी का मतलब हम समाजवाद को अगेन अपना रहे हैं, जहां पे स्टेट पावरफुल होगा। ऐसी कोई भी चीज जो हमारे देश की एकता अखंडता के खिलाफ जाती है तो हम जस्टिस देने में, लिबर्टी देने में, इक्वलिटी देने में और फ्रेटर्निटी को देने में हम उसमें कुछ काट छांट कर सकते हैं। चूंकि ये संविधान हमने खुद ने बनाया तो हम खुद को देते हैं, अंगीकृत करते हैं। खुद को देने का मतलब आत्मार्पित, गिव टू आवर सेल्फ। अंगीकृत करने का मतलब है सरकार की नीतियों में भी आएगा और हमारे लोगों की जीवन रीतियों में भी आएगा, और इसको जो है कानूनी रूप से भी हम मानते हैं। तो we enact, give to our self, और अंगीकृत करते हैं, अधिनियमित करते हैं और आत्मार्पित करते हैं। तो तीन शब्दों का प्रयोग हुआ 26 नवंबर 1949 को। इस दिन को हम संविधान दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो ये तो रही बात आपके संविधान की प्रस्तावना का जो मूल जो चीजें हैं। अब संविधान की प्रस्तावना पर सुप्रीम कोर्ट में तीन वाद हुए हैं। दो वाद फेमस है। एक 1960 का बेरूबारी यूनियन का मामला है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रस्तावना हमारे देश की संविधान का मूल हिस्सा नहीं है, इसलिए इसमें काट-छांट नहीं की जा सकती। यद्यपि जब जब कोई उपबंधों में अस्पष्टता होगी, प्रोविजन जो है वो वेग होंगे, तब उसको समझने के लिए हम संविधान की प्रस्तावना की सहायता ले सकते हैं। 1973 में बहुत बड़ा केस आया, इसका नाम था केशवानंद भारती केस, और उस केस के अंदर ये सुप्रीम कोर्ट ने पहले के निर्णय को उलट दिया और ये माना कि प्रस्तावना संविधान के मूल, संविधान के जो हिस्से के रूप में देखा जाना चाहिए, इसमें चेंज किया जा सकता है और ये मौलिक ढांचे का भी एक रूप है। मौलिक ढांचे का मतलब ये है कि मूल बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर में आप चीज़ों को जोड़ सकते हो, घटा नहीं सकते हो, इसलिए हमने तीन चीज़ें इसमें जोड़ दी। और 2005 का एक एलआईसी का केस है, उसमें भी इसी बात को बाद में अपहोल्ड किया गया। तो ये रही बात प्रस्तावना की। प्रस्तावना के के, के फायदे क्या है, प्रस्तावना की उपयोगिता, प्रासंगिकता, सिग्निफिकेंस क्या है। तो सिग्निफिकेंस अगर आप देखो तो एक तो ये it's a mirror of our constitution, हमारे Constitution का दर्पण है। कुछ लोग मानते हैं कि preamble is the microcosm of our constitution, यानी बिंदु में सिंधु है। जो बातें हमने संविधान में लिखी है वो अगर एक पेज में लिखी जाए तो वो हमने देश की प्रियम्बल में लिखी है। प्रैक्टिकली देखा जाए तो जुडिशरी के लिए बहुत हेल्पफुल है कि जब जब कोई वेग प्रोविजन हो तो उसको किस तरह से इंटरप्रेट, किस तरह से उसका निर्वचन होगा, उसके लिए हम संविधान की प्रस्तावना की सहायता ले सकते हैं।